सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GPAdvice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे और आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, एकेडमिक सेशन 2021-22 के सभी कैंडिडेट के कैंडिडेट्स के लिए एक बैड न्यूज़ निकल कर आई है। बैड न्यूज़ बैड इसलिए क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों को उम्मीद थी कि सिलेबस कम हो जाएगा, लेकिन सीबीएसई ने कंफर्म कर दिया है। जो सीबीएसई के सेक्रेटरी है उन्होंने कंफर्म कर दिया है कि सीबीएसई का कोई सिलेबस में चेंज नहीं किया जाएगा, जो पहले वाला सिलेबस है उसी को ही कंटिन्यू किया जाएगा। मेरे को पता है कि बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि सिलेबस कम करना चाहिए, मैं बच्चों की बातों से भी एग्री करता हूँ, लेकिन सीबीएसई ने कंफर्म कर दिया है कि वो सिलेबस कम नहीं करेगी। सीबीएसई का ये डिसीजन मेरे को गलत लगता है क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों की डिमांड थी और काफ़ी सारे बच्चों को रियलिटी में प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस हर किसी के लिए अवेलेबल नहीं है और ऑनलाइन क्लासेस के अंदर प्रॉपरली स्टडी नहीं होती। तो सिलेबस कम करने वाला डिसीजन सीबीएसई को अपना बदलना चाहिए, लेकिन अब सीबीएसई ने कंफर्म कर दिया और क्योंकि एकेडमिक सेशन भी अब स्टार्ट हो गया है तो अब एट लास्ट मोमेंट पर सिलेबस नहीं बदल सकता। तो अब लगभग फाइनल है, सीबीएसई का सिलेबस कम नहीं होगा। सीबीएसई का जो सिलेबस सीबीएसई ने जारी किया था वही सीबीएसई का सिलेबस कंटिन्यू किया जाएगा। बाकी बहुत सारे बच्चों को एक बात और बोलूँगा, लास्ट ईयर सिलेबस इसलिए कम हो गया था क्योंकि बच्चों ने डिमांड करी थी, लेकिन इस बार बच्चों ने डिमांड बिल्कुल भी नहीं करी। लास्ट ईयर काफ़ी टाइम तक सीबीएसई के सिलेबस कम के लिए हैशटैग वगैरह ट्रेंड किया था बच्चों ने, लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी बच्चों ने डिमांड नहीं किया, इसलिए इस बार सिलेबस कम होने के चांस बने ही नहीं। बाकी सीबीएसई अब एट लास्ट लास्ट वगैरह मोमेंट में मेरे को लगता नहीं सिलेबस बदलेगी, क्योंकि वरना क्या होगा, जो बुक्स प्रिंट हो गई है और जो काफ़ी सारे पब्लिकेशन हाउस है उनको काफ़ी लॉस हो जाएगा। तो अब सीबीएसई के सेक्रेटरी ने ये बात कंफर्म कर दी है कि हम सिलेबस को इस बार कम नहीं करेगी। एकेडमिक सेशन 2021-22 का सिलेबस चेंज नहीं होगा, सीबीएसई के सेक्रेटरी ने ये बात कंफर्म कर दी है। तो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट जानकारी यही निकल कर आ रही है। अगर कोई दूसरी जानकारी आएगी तो मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। तो अपने फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप घर पर रहो, सेफ रहो।